नमस्कार, welcome you world affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now recently United Kingdom में एक स्टडी हुई जहां पर बताया गया कि जिस तरीके से रॉकेट्स अब वापस धरती पे काफ़ी बार गिर रहे हैं, चांसेस लगातार बढ़ते जा रहे हैं कि आज नहीं तो कल बहुत से लोग एक बड़े इवेंट में मारे जाएंगे जहां पर एक रॉकेट या एक रॉकेट का मलबा वापस धरती पर गिर जाएगा। अब रिसेंटली आप अगर देखो तो एक बहुत ही शॉकिंग इंसिडेंट सामने आया जब चाइना का मोस्ट पावरफुल रॉकेट, इनका long march 5B rocket का बहुत सारा मलबा वापस धरती पर क्रैश कर गया। यहाँ पर आप देख पाओगे आर्टिकल है China's most powerful rocket to crash into earth on Sunday, और संडे आज है, ये रॉकेट क्रैश कर चुका है। फिलीपींस के पास एक टापू है, वहां पर ये रॉकेट क्रैश कर गया और यहाँ पे आप देख पाओगे ये विजुअल्स हैं, इस तरीके से लोगों को आसमान में दिख रहा था। ये चाइना का रॉकेट है, ये कोई मीटियोराइट नहीं है, ये चाइना का रॉकेट है जो जलते हुए वापस धरती पर क्रैश कर गया। फॉर्चुनेटली किसी की मौत हुई नहीं है, मगर ये बहुत ज़्यादा डेंजरस था। और हम देख रहे हैं कि चाइना के रॉकेट्स में एक पैटर्न है कि ये वापस धरती पर लगातार क्रैश करते हैं। रॉकेट लॉन्चेस हम भी करते हैं, यूएस भी करता है, बहुत से और देश करते हैं, मगर पिछले 5-6 सालों में आप अगर देखो तो लगातार ये तीसरी बार है जब चाइना का रॉकेट वापस धरती पर क्रैश कर गया है। इससे पहले आपको याद होगा कि 2016 में चाइना का तियांगोंग 1 स्पेस स्टेशन, पहला स्पेस स्टेशन धरती पर क्रैश कर गया था। ये पैसिफिक ओशन में जाकर गिरा था। चाइना ने एडमिट किया कि इन्होंने इसका कंट्रोल खो दिया था। उसके बाद आपको याद होगा मई 2020 में भी एक 18 टन का रॉकेट वापस धरती पर अनकंट्रोल्ड तरीके से क्रैश कर गया। ये तो खैर ऐसे रॉकेट्स हैं जिनके बारे में पब्लिक को पता है। कई रॉकेट्स बताया जाता है कि चाइना की धरती पर ही वापस क्रैश कर गए, मगर चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी ऐसी गलतियों को कभी एडमिट करती नहीं है। और सबसे सैड बात मुझे यहाँ पर यह लगती है कि नासा अकेली स्पेस एजेंसी है जो चाइना की आलोचना करता है इस बारे में। मेरे हिसाब से अब टाइम आ चुका है कि इसरो भी यहाँ पर एक स्टेटमेंट दे, इसरो भी यहाँ पर कहे कि चाइना की जो प्रैक्टिसेस हैं ये बहुत डेंजरस है, क्योंकि देखो मेन प्रॉब्लम ये आती है इन लोगों का रॉकेट जब कंट्रोल से बाहर चला जाता है उसके बाद भी ये लोग कुछ एक्शन नहीं लेते, ये लोग किसी कंट्री को बताते नहीं हैं, कुछ वार्निंग नहीं देते। और नासा ने यही बात बोली है कि आप लोग डेटा शेयर क्यों नहीं करते कि आपका रॉकेट आउट ऑफ कंट्रोल जा चुका है। ऑफ कोर्स हम सबको पता है चाइना ऐसा क्यों नहीं करता। चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी हमेशा अपनी इमेज बना के रखना चाहती है कि ये काफ़ी स्ट्रांग है, सब कुछ यहाँ पे परफेक्ट होता है। बट I think अब टाइम आ चुका है इसरो, जे ए एक्स ए, उसके अलावा यूरोपियन स्पेस एजेंसी, सब लोग मिलकर चाइना पे दबाव डाले कि आप जब रॉकेट लॉन्च करते हैं you have to be more responsible, क्योंकि आज नहीं तो कल ह्यूमन बींग्स की जान जा सकती है। तो इस टॉपिक को और इन डेप्थ डिस्कस करेंगे कि यहाँ पर हुआ क्या है, मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि भारत के लिए एक बहुत ही प्राउड मोमेंट है, दूसरी बार हुआ है हिस्ट्री में जब वर्ल्ड बैंक के चीफ इकोनॉमिस्ट चूज किए गए हैं फ्रॉम इंडिया। तो आपको बताना है कि वर्ल्ड बैंक के नए चीफ इकोनॉमिस्ट कौन है। ये है यहाँ पे आपकी option, E Raghavan, उर्जित पटेल, रघुराम राजन या फिर इंदरमीत गिल। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। नाउ सबसे पहले तो आप पूछोगे चाइना ने रॉकेट लॉन्च किया क्यों था, ये करना क्या चाहते थे? चाइना आपको पता होगा आज के समय खुद का एक स्पेस स्टेशन बिल्ड कर रहा है जिसका नाम है तियांगोंग स्पेस स्टेशन। इसके पहले वाला जो एक प्रोटोटाइप वर्जन था वो धरती पर क्रैश कर गया। अब ये अपना प्रॉपर स्पेस स्टेशन बिल्ड कर रहे हैं और इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के बाद ये दूसरा स्पेस स्टेशन होगा जो ह्यूमन बींग्स ने लॉन्च किया है अंतरिक्ष में। अब ये स्पेस स्टेशन ऐसा नहीं है कि इकट्ठा एक दिन में बन जाएगा, धीरे धीरे इसके मॉड्यूल्स अंतरिक्ष में जाते हैं, फिर इनको कनेक्ट किया जाता है। It is a long process. तो अभी मोस्ट रिसेंटली चाइना को वेंतियान जो साइंस लैब है ये कनेक्ट करनी थी अपने तियांगोंग स्पेस स्टेशन में। तो इसको लॉन्च करने के लिए इन्होंने अपना सबसे भारी भरकम रॉकेट यहाँ पर यूज किया जो है लॉन्ग मार्च 9। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ, ये आपके सामने दुनिया में जो सबसे बड़े रॉकेट्स हैं उनकी फोटो है। लॉन्ग मार्च 9 अपने आप में चाइना का सबसे बड़ा रॉकेट तो है, मगर आप इसको अगर कंपेयर करोगे स्पेस एक्स के स्टारशिप से तो ये काफी बोना आपको दिखेगा। मगर अपने आप में आप अगर देखो तो it is a giant rocket. इसका एक कोर बूस्टर है, उसके अलावा चाइना 4 एडिशनल बूस्टर्स यहाँ पर यूज करता है जिससे ये अंतरिक्ष में जाएगा। तो अभी रिसेंटली हुआ क्या है कि जो ये कोर बूस्टर वाला पार्ट है यही आउट ऑफ कंट्रोल होकर धरती पर क्रैश कर गया। जो ऊपर इनका मेन पार्ट था ये तो अंतरिक्ष में पहुंच गया, स्पेस स्टेशन से ये जुड़ चुका है, मगर जो ये बाकी का पार्ट है ना ये बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल हो गया। और उसके बाद चाइना के हाथ में कुछ था नहीं, ये लोग बस चुप होकर बैठ गए। यूएसए ने खुद नोटिस किया कि एक ऑब्जेक्ट है बिल्कुल अनकंट्रोल तरीके से वापस धरती पे आ रही है और ये धरती पर कहीं भी गिर सकती है। हो सकता है कि सिविलियन इलाके में ये मलबा गिर जाए, मगर थैंकफुली ये इवेंचुअली जो मलबा है ये गिरा है फिलीपींस। यहाँ पे आप देख पा रहे होगे ये फिलीपींस नाम का देश है, इसके एक टापू के पास जाकर ये मलबा गिर गया, किसी की जान नहीं गई। अब यहाँ पर आप पूछेंगे अगर किसी की जान यहाँ पर गई होती तो क्या चाइना लायबल होता? तो इसका आंसर है हाँ बिल्कुल, चाइना को कंपनसेशन पे करनी होती है। और अगर मैं आपको बता दूं अगेन, कोई बड़ी बात नहीं है, एक अनफॉर्चुनेट इवेंट आज नहीं तो कल ये हो ही सकता है। और ये बात सिर्फ मैं नहीं कह रहा, रिसेंट एक इस पर स्टडी हुई है, डिटेल स्टडी, यहाँ पर इन्होंने कैलकुलेट किया है प्रोबेबिलिटी को कि जिस रफ्तार से चाइना लगातार रॉकेट लॉन्च कर रहा है, और ये बात क्लियर है कि इनका जो लॉन्ग मार्च 5 रॉकेट है इसमें डिज़ाइन को लेकर इश्यूज हैं, ये कंट्रोल में रॉकेट आता नहीं है, बहुत बार ये रॉकेट आउट ऑफ कंट्रोल होकर धरती पर क्रैश कर चुका है। तो यूके की जो स्टडी थी इस इशू को लेकर, इसने यहाँ पर यह भी ऑब्जर्व किया कि मोस्ट प्रॉब्ली कल को अगर मान लो ये रॉकेट आउट ऑफ कंट्रोल जाता है और कहीं पे क्रैश करता है तो ये गिरेगा या तो बांग्लादेश या फिर इंडोनेशिया के एरिया के बीच में। बेसिकली अगर मैं एक सर्कल बनाऊं, ये जो एरिया यहाँ पे आप देख रहे हो, यहाँ पर इस मलबे के गिरने के चांसेस सबसे ज़्यादा हैं। आप कह सकते हैं ज़्यादातर ये जो मलबा है इसकी ट्रेजेक्ट्री ऐसी बनती है कि सीधा ये इसी इलाके में गिरता है। अब फॉर एग्जांपल इस बार जो चाइना का मलबा है ये गिरा है सीधा फिलीपींस में, तो कल को कोई बड़ी बात नहीं है कि किसी आसियान कंट्री में एक बहुत ही ट्रेजिक इवेंट हो जाए। अब यहाँ पर आप कहोगे इससे हम बच कैसे सकते हैं, व्हाट कैन बी डन? देखिए, what can be done is very simple. Technologically हमको एडवांस करना पड़ेगा, हमको इंश्योर करना पड़ेगा कि इन द फ्यूचर हम लोग रीयूजेबल रॉकेट यूज़ करें। इलॉन मस्क की कंपनी स्पेसएक्स ने जो ये आइडिया सबसे पहले दुनिया के सामने रखा कि एक रॉकेट ज़रूरी नहीं है कि बिल्कुल आप डिस्कार्ड कर दो, जैसे ही रॉकेट का जो मेन लोड है ये अंतरिक्ष में चला गया, उसके बाद ऐसा नहीं है कि बूस्टर्स को धरती पे गिरना ही है, हम बूस्टर्स को सेफली धरती पर लैंड करवा सकते हैं और उसको रीयूज कर सकते हैं। ये मैं कहूँगा सबसे सेफेस्ट तरीका है अंतरिक्ष में कोई भी चीज़ भेजने का। और फोकस यहाँ पर यही होना चाहिए इवेंचुअली कि सारे देश ही रीयूजेबल रॉकेट्स को प्रमोट करें। उस सब के अलावा वो देश जिनके रॉकेट्स बार-बार धरती पर क्रैश कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल चाइना, इनको क्रिटिसाइज करना इंपॉर्टेंट है। सिर्फ नासा अकेले क्रिटिसाइज करेगा तो ये काफ़ी नहीं है, बाकी देशों को भी यहाँ पर क्रिटिसाइज करना होगा चाइना को, तभी चाइना पर भी एक अकाउंटेबिलिटी बनेगी कि देखिए दुनिया में हमारा नाम काफ़ी ख़राब हो रहा है, हमको अपनी जो सेफ्टी प्रैक्टिसेस हैं ये इंप्रूव करनी होगी। ना वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे कि which Indian economist has been appointed as the chief economist of the World Bank. तो सही उत्तर यहाँ पे है ऑप्शन डी इंदरमीत गिल। जी हाँ, इंदरमीत गिल कौशिक बासु साहब के बाद ये दूसरे इंडियन हैं जो बने हैं the chief economist at World Bank. A proud moment for India indeed. और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप परचेज कर सकते हैं इनके कोर्सेज फ्रॉम Unacademy. सिंपली जाओ कमेंट सेक्शन में, यहाँ पे आपको मिलेंगे link. For example let's say आप प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर एसएससी, क्लिक करिए एसएससी के लिंक पर और यहाँ पे आपके सामने खुल जाएगा ये पेज। मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं ये पे करने की आवश्यकता नहीं है। सिंपली यहाँ पे कोड डालो PD10 and the prices will just start falling. So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ यह है वीडियो का। Thank you for listening and as always God bless you all.